हाँ जी भैया, करें स्टार्ट। हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? आज हमें बीटीसी में कुछ ज़्यादा बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। आई मीन बीटीसी अभी भी तेईस हज़ार के आसपास ही मंडरा रहा है। कल हमने डिस्कस करा था कि भैया देखो मुझे एक हथौड़ा मिल गया है, यहाँ पर एक हैमर कैंडल के दर्शन हुए हैं और इसके अकॉर्डिंग बीटीसी को फिर से तेईस हज़ार के ऊपर जाना चाहिए। बीटीसी ने लगभग तेईस हज़ार साढ़े तीन सौ के आसपास का लेवल टच करा और फिर से तेईस हज़ार के लेवल के आसपास ही चल रहा है, हालांकि अभी तेईस हज़ार के नीचे ही चल रहा है। लेकिन मेन मतलब की बात क्या है कि आज एक निर्णायक दिन है। आप में से 90% लोगों को पता है कि आज साढ़े बारह बजे रात को जो fomc की मीटिंग है फेड के द्वारा वो होने जा रही है और उसके अंदर इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट होगा। मैंने आपको पिछली कुछ रिपोर्ट्स में बताया कि देखो जो बड़े एनालिस्ट है ना, उनका तो ये मानना है, जो स्ट्रेटेजिस्ट है, कि जिस तरीके की कंडीशन भी मार्केट की चल रही है, फेड अपनी जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं करेगा। यानी कि काफ़ी लोग जो मान के चल रहे हैं ना कि 25 बीपीएस से इंटरेस्ट रेट बढ़ाई जा सकती है, उसका हाल फिलहाल उनके अकॉर्डिंग, एनालिस्टों के अकॉर्डिंग कम चांसेस लग रहे हैं। और एक चीज़ पकड़ के चलो कि 25 बीपीएस मार्केट थोड़ा पॉजिटिव देखने को मिल सकता है, इतना बुलिश भी नहीं कि एकदम से आप तीस हज़ार की कल्पना कर लो या फिर आप छब्बीस हज़ार की मान लो, ठीक है, ऐसा नहीं। अगर 25 बीपीएस से आया तो हम एक बार 25,000 तक का लेवल मान सकते हैं, ठीक है, 25 25 सेम साउंड कर रहा है। अगर 25 से ज़्यादा हुआ तो ये मार्केट के लिए एक नेगेटिव बात होगी। और आपको पता ही है मार्केट के आपने काफ़ी देखे होंगे सीन कि जब भी अगर कोई नेगेटिव अनाउंसमेंट होता है ना या फिर नेगेटिव डेटा आता है तो गिरता है तो तेजी गिरता है, लेकिन अगर कोई पॉजिटिव डेटा आ जाए तो इतना पॉजिटिव मूवमेंट देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो 25 बीपीएस कहीं ना कहीं पॉजिटिव बात, 25 से ज़्यादा यानी कि 50 बीपीएस तो ये एक नेगेटिव बात या फिर न्यूट्रल पंप एंड डंप, और 50 से ज़्यादा तो भैया क्रैश के सीन देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि फिर से 20,000 के जोन में हमें बीटीसी देखने को मिल जाए। तो वैसे तो मैंने कल आपके साथ जो ट्रेड शेयर करी थी ना वो अभी भी काम करेगी कि हाँ इक्कीस पाँच सौ के आसपास देखने को मिले, इक्कीस हज़ार तक भी आ जाए तो कोई बात नहीं, कम लेवरेज यूज करना, लॉन्ग का एरिया ये है। और अगर पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार पाँच सौ कम लेवरेज के साथ में यहाँ पर शॉर्ट ओपन कर सकते हो, ठीक है, सीधी सी बात ट्रेड की। इसके अलावा देखो अभी जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ पाँच हज़ार के आसपास इनफ्लो हुआ है, बीटीसी का इनफ्लो सुबह से ही हो रहा है हज़ार पंद्रह सौ के आसपास, तो थोड़ा सा क्या यहाँ पर वेल्स की तरफ से सेलिंग प्रेशर जनरेट किया जा रहा है, तो बाईस हज़ार पाँच सौ के भी दर्शन हो जाए वीडियो को लाइव होते होते कोई बड़ी बात नहीं होगी, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। और अगर आपको लिक्विडेशन का डर है, रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो आज का दिन स्किप कर देना, जरूरी नहीं है कि रोजाना ट्रेड लो या फिर आपको करना ही करना है ट्रेड, ठीक है। स्टेबल कॉइन प्रिंटर के अकॉर्डिंग जनवरी के मंथ में कोई ज़्यादा जो स्टेबल कॉइन्स की प्रिंटिंग है ना वो नहीं हुई है। और जनरली मैंने आपको एक थ्योरी भी बताई थी ना, मतलब कि ऐसा माना गया है कि जब भी स्टेबल कॉइन की प्रिंटिंग बढ़ती है तो ये कहीं ना कहीं संकेत देते हैं कि अभी डिमांड बढ़ रही है, नया पैसा मार्केट में आ रहा है, इससे कि मार्केट बढ़ सकता है। तो वो चीज़ जो है अभी देखने को नहीं मिली, जनवरी तक स्टेबल कॉइन्स की ज़्यादा प्रिंटिंग नहीं देखने को मिली है। अच्छा, आज बजट सेशन था, पता ही है आपको टेलीग्राम पर आपने देख लिया होगा, टेलीग्राम पर सारी अपडेट मैंने दे दी। और देवताओं देवियों आज कम से कम टेलीग्राम को तो ज्वाइन कर ही लेना, क्योंकि आज FOMC की मीटिंग है साढ़े बारह बजे के तकरीबन। जैसे ही मुझे इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट मिलेगा, आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है, आपको तीन चार सेकंड में डेटा मिल जाएगा, तो कम से कम ज्वाइन कर लेना आज के दिन। तो, तो मेन बात थी हमारी Budget session के अंदर कोई बात ही नहीं की गई टैक्सेशन को लेकर के भैया हाँ ब्लॉकचेन वगैरह वगैरह। लेकिन एक चीज़ मजे आ गई कि मिडिल क्लास लोगों को अब सात लाख तक की इनकम के ऊपर ही टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि सात लाख तक अगर आपने कमाया साल भर, टैक्सेशन के दायरे में आप नहीं आओगे, टैक्स देने की जरूरत नहीं है। हालांकि फिर इसके ऊपर ही आपको टैक्स देना पड़ेगा, फिर वो टैक्सेशन का जो स्लैब है लाइक फाइव परसेंट, टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आज कम से कम मिडिल क्लास लोगों के लिए ये एक अच्छी खबर निकल के आई कि सात लाख तक तो फ्री माइंड रहो, ठीक है। और देखा जाए तो जो गवर्नमेंट है या फिर हमारी जो एफएम है जो कि आज बजट के दौरान स्पीच दी थी, उसके अंदर ब्लॉकचेन को लेकर तो कोई बात नहीं की गई, ना ही जो अभी crypto के लिए लो है वो उसमें कोई चेंजेस होगा। एक अच्छी बात इन्होंने एआई को लेकर करी। देखो इलॉन मस्क ने भी ये कहा है कि दो हज़ार तेईस एआई के लिए बड़ा साल हो सकता है। सीजे ने भी कल अपने ट्वीट्स में बताया कि ये एआई के लिए एक बड़ा मौका साबित हो सकता है। इसके अलावा हमारी जो एफएम है वो भी एआई को लेकर पॉजिटिव है, तो एआई के कॉइन्स का थोड़ा सा आप ध्यान लेके चलो, ठीक है। उन प्रोजेक्ट्स में अगर आपका investment है तो मान के चलो कि रिटर्न आपको दे सकते हैं, ऐसा चांसेस बन रहे हैं। और बाकी ये अपडेट्स वगैरह तो मैंने आपको दे ही दी कि building digital public infrastructure on the card, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल गई होगी। और FOMC का पता ही है। इसके अलावा bankrupt crypto firm Celsius से some user can withdrawal asset. भैया अभी तक तो हमें ये पता था कि जो सेल्सियस है वो विड्रॉल विड्रॉल सब बंद कर चुकी है, कोई पैसा आप नहीं निकाल पाओगे। लेकिन एक पॉजिटिव अपडेट ब्लूमबर्ग के हवाले से निकल के आ रही है कि ऑफिशियली सेल्सियस का ऐसा कहना है कि अभी भी जो यूजर्स हैं उनके कुछ यूजर्स विड्रॉल कर सकते हैं अपने एसेट्स को। Eligible customers of crypto lenders custody program can exit. Celsius and former CEO have faced heavy criticism. तो यहां पर पॉजिटिव भी बात है कि सेल्सियस के अनाउंसमेंट के बाद में कुछ लोग जो है अपना आ, निकाल सकते हैं एसेट वगैरह। अब आप में से कितने लोग सेल्सियस पे थे एक बार कमेंट करके बताना, और क्या आप विड्रॉल कर पा रहे हो या नहीं वो भी बताना, ठीक है। यूके से भी भैया पॉजिटिव अपडेट आ रही है। वैसे तो मैंने आपको सेकंड चैनल पर बता ही दिया था कि यूके की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो भैया तैयारी कर रही है रूल्स एंड रेगुलेशन की, crypto के ऊपर बोर्ड वगैरह, बोर्ड रूल्स वगैरह के ऊपर बात चल रही है। इसके अलावा जो इंडस्ट्री है उससे भी फीडबैक मांगी जा रही है, यानी कि crypto कम्युनिटी जो है यूके की, उनके क्या अपने पर्सनल फीडबैक है वो भी जो मिनिस्ट्री है वो जानना चाहती है। इन्विटेशन मिला है कि भैया हाँ आप अपना जो फीडबैक है वो दे सकते हो। टोयोटा वाली अपडेट, टोयोटा कितनी बड़ी ब्रांड है, वो भी भैया कहीं ना कहीं ब्लॉकचेन के एक इवेंट स्पॉन्सर करिए, तो बड़ी बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनियां जो है वो आ चुकी है crypto के अंदर, और अभी बहुत सारी कंपनियां आनी बाकी है, ठीक है। तो बस इतना ही था आज के लिए मार्केट में कि भैया एक तो बजट की क्या बात थी, FOMC का क्या अनाउंसमेंट होगा, कहां पर किस तरीके से पोजीशन अपन को ओपन करनी है, और तो बस इतना ही था फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही का काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद जय भारत। मैं ये लास्ट की लाइन है ना एक सांस में बोलता हूँ, पता है। <laughs> Bye bye.